Hello everyone, welcome to my channel CCEK with Pooja triple C free course series. तो आज की क्लास में हम लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस प्रोग्राम के अंदर स्लाइड मेन्यू में लेआउट ऑप्शन को समझने वाले हैं। लेआउट ऑप्शन होता क्या है और लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस की प्रेजेंटेशन स्लाइड पर इसका इस्तेमाल हम किस तरीके से करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो जैसे कि स्लाइड मेन्यू पर आने के बाद आपको यहाँ पर एक लेआउट नाम का ऑप्शन दिखाई देगा। तो लेआउट पर आने के बाद आपको यहाँ पे कई तरह की लेआउट दिखाई देगी, जैसे blank slide, title, title slide, to content, बहुत सारे आपको यहाँ पे लेआउट दिखाई देंगे। अब लेआउट का काम क्या होता है, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर एक नई स्लाइड ले लेती हूँ, तो यहाँ पे सेवन नंबर पे जाकर, तो मैं यहाँ सेवन नंबर की स्लाइड पर जाकर जब स्लाइड मेन्यू में जाती हूँ, उसके बाद न्यू स्लाइड पे क्लिक करती हूँ, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि न्यू स्लाइड यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके की दिखाई दे रही है। अगर आपको लगता है कि जिस स्लाइड को हमने ले रखा है इसका हमें लेआउट चेंज करना है, तो उसके लिए हम स्लाइड मेन्यू में जाकर लेआउट ऑप्शन पर जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं अभी स्लाइड का लुक कुछ इस तरीके का है। तो मैं जब यहाँ पे जाती हूँ, मान लीजिए मुझे इस स्लाइड को ब्लैंक करना है, तो यहाँ सबसे पहला ऑप्शन आ रहा होगा ब्लैंक स्लाइड का। अगर आपने स्लाइड पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है और अगर आप ब्लैंक स्लाइड पर क्लिक कर देंगे तो आपको स्लाइड कुछ इस तरीके की बिल्कुल ब्लैंक दिखाई देगी, जिसके अंदर कोई भी टेक्स्ट, कोई भी प्लेस होल्डर आपको नहीं शो होगा। अगर हम ये चाहते हैं कि मान लीजिए ये स्लाइड ब्लैंक है तो इसके अंदर हमें इसका लेआउट चेंज करना है, तो फिर से स्लाइड पर जाकर लेआउट पर जाकर हमें कई सारे टाइप के लेआउट मिलते हैं। अब मान लीजिए मैं किसी टेक्स्ट को वर्टिकल में लिखना चाहती हूँ, तो यहाँ से मैंने वर्टिकल टेक्स्ट या वर्टिकल चार्ट कोई भी मैंने यहाँ से लिया जो मुझे लेना था, मैंने यहाँ से वर्टिकल टेक्स्ट टाइटल और चार्ट पे क्लिक किया तो आपको कुछ इस तरीके का लेआउट मेरी स्लाइड का दिखाई देगा, जिसमें जो टेक्स्ट आ रहा है क्लिक टू ऐड टाइटल वगैरह, ये आपको वर्टिकल में दिखाई दे रहा है। इससे पहले ये हॉरिजॉन्टल में आ रहा था। फिर से मुझे चेंज करना हो तो बेसिकली जितने बार आप स्लाइड का लेआउट चेंज करते हैं उतने बार आपको लेआउट ऑप्शन के अंदर जाकर यहाँ दिए हुए लेआउट में से कोई भी टाइप का लेआउट जो है वो चेंज करना होता है। मान लीजिए मैं यहाँ पर title to content and content दे रही हूँ, तो इस पर क्लिक करूँगी तो आपको कुछ इस तरीके का लेआउट दिखाई देगा। तो बेसिकली स्लाइड के लेआउट को चेंज करने के लिए ही हम स्लाइड मेन्यू के अंदर लेआउट ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। तो आज की क्लास में आपने स्लाइड मेन्यू के अंदर लेआउट ऑप्शन को जाना, लेआउट ऑप्शन क्या होता है और इसका इस्तेमाल स्लाइड पर हम कब करते हैं या किस लिए करते हैं। तो उम्मीद है कि आपको आज की क्लास समझ आई होगी। नेक्स्ट क्लास में हम इसी तरीके से कुछ और ऑप्शंस के बारे में बात करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।